यह लास्ट टॉपी क्या था अच्छा लागरित्मिक का डिफरेंसेशन बता दिया था एकस्पोनेशल भी बता दिया था तो अब नेक्स्ट है लागरित्मिक के कुछ प्रोपरटीज जैसे मालो की लाग में दो फंक्शन है एकस और वाई इसका बेस ए हो बेस ए हो बेस टेन हो तो जब ये क्वाइन्टिटी प्रोडट्ट के फ़ार में रहेगा एकस और वाई तो इसको हम लोग इस फ़ार में दिख देंगे सपोज ये लाग एकस वाई बेस ए है तो ये लाग एकस हो जाएगा बेस ए जब एकस्पैंड करेंगे तो दूसरा टर्म लॉग वाई बेस ए मत्तब मल्टिप्लिकेशन इस कनवर्टेड इंटो एडिशन जब भी मल्टिप्लिकेशन के फ़ार में रहेगा तो उसको हम लोग जब ब्रेक करेंगे तो वो एडिशन के फ़ार में देगा थे के तो यह पहला प्रपरडीश होगा थे के नौट कर लिया फ़ार फर्स प्रपरडीश नेकस्ट आजओ स्थिकेशन के फ़ार में होगा तो यह सब्त्राइक्शन देगा तो लॉग ए एकस बाई य लॉग एकस मानस लॉग यत JAKE यह आ जाएगा लॉग एक्स मानस लॉग वाई ठीक है? हर्ड प्रपडीस कहता है कि लॉग एक्स टू दी पारेन बेस ए है तो जब पावर रहेगा तो यह पावर यहाँ पर है एक्स पर पावर एन है तो यह पावर यहाँ आ जाएगा जैसे मालो लॉग ए है एक्स टू दी पार फाइव तो यह पावर फाइव यहाँ आ जाएगा तो फाइव लॉग एक्स बेस ए उसी तरह से यहाँ पर एक्स का पावर एन है तो यह power यहां आ जाएगा तो n log x base ठीक तो third properties को भी no down कर ले नेक्स्ट आज है fourth अब कहता है कि log b base a तो हम इसको division के form में लिख सकते हैं log b by log a लेकिन क्या होगा वही division होगा यहां पर यदि b लिख रहे हैं numerator में तो base change करना है अधिनिमेटर में लिख रहे हैं log a तो base change होगा मत्तब यहां पर log b base a है तो इसका जब expansion होगा या इसको हम इस form में लिखेंगे तो log b base e log a base e यह fourth properties होगा है चलो fifth क्याता है log b base a अब इसको हम base को interchange कर दें यहां base a है इसको interchange करेंगे तो reciprocal form में आ जाएगा इसलिए यहां reciprocal आ गया और log a base b अब यहां पर यह constant term है log 1 तो इसका 0 आ जाएगा numerical value एक और जब यहां पर log हो और same base हो तो तोस कंडिशन में 1 log 2 base 2 1 हो गया last अब यहां पर देखो इसी को expand किया यहां पर log यह क्या लिखेंगे इसको expand करोगे तो power है तो यह r हो गया log a base a और इस property से यह one हो गया it becomes r into 1 r अब आजा इससे related problem क्याता differentiate the following function with respect to independent variable तो जैसे पहला question log का simple अभी just last properties से पहले second last पड़ा था log a base a 1 इसका मत्तब जब हम इसको expand करेंगे तो क्या देगा यह one और dy by dx constant term का differentiation 0 इसलए यह 0 आगे next question second question कहता है y is equal to 2 log 2 x तो यहाँ पर देखो यह जब expand होगा तो 2 log 2 x इसका मत्तब क्या होगा यह quantity क्या देगा one तो finally क्या होगा यह x बचा और x का differentiation dy by dx is equal to 1 okay नेक्स्ट कोश्चन बिलकुल सिंपल है वासे ही क्या सिखाया था ये पावर के फार में कनवर्ट हो सकता है इसको क्या लिकेंगे ए लॉग ए और ये पावर में लिया एक्स क्यूब और अब इस पढ़ा टू लॉग टू वन इसका मत्तब ये वन तो वाई इस इकल टू क्या गया एक्स क्यूब और एक्स क्यूब एक्स टू दी पावर एन का डिफ्रेंशिशन एन एक्स एन माइनस वन तो थ्री एक्स प्री मानस वन थ्री एक्स स्क्वार हो गया अब कहता है यहां पर वाई इस एकॉल टू ध्यान दो यह फाइव अब यह क्या हो गया देखो ध्यान से यह भी पावर के फार में दिया हो तो फाइव तो यह हो गया टू लॉग टू और यह एक्स का पावर क्यूब हो गया तो यह वाला पार्ट वन तो यह बन गया फाइव एक्स क्यूब तो दी वाई बाई डी एक्स यह फाइव हो गया और x cube का nx n-1 5 into 3x square it is 15x square हो गया अभी यहां पर देखो 9 into 3 to the power x हमने आपको a to the power x का differentiation previous class हम बता रखा था a to the power x log a base e बेलकुल इसी पर-based है y is equal to 9 3 to the power x है तो dy by dx 9 coefficient की तरह act किया 3 to the power x तो यह 9 into यह हो गया a to the power x मतब 3 to the power x log 3 base e यही अंसर आगे है आगे समझ में तो logs related बहुत सारा question हम लोगों ने कर लिया अब next topic हमारा है कि जब भी दो quantity product के for में रहे तो variable रहे जैसे u और v तो variable है तो कहता है कि पहले वाले function को constant करो दूसरे का differentiation प्लस दूसरा constant पहले का differentiation as for example पाल लोग quantity हमारे पास है e to the power x into sin x दो variable यह u बन गया यह v बन गया तो जब हम इसको इस for में लिखते हैं मतब तुबारा लिखके बता देते हैं तो यहाँ पर यह u है इसका मतब e to the power x constant हो गया और फिर दूसरा term क्या है sin x तो sin x का differentiation फिर sin x constant रहेगा और e to the power x का differentiation हो जाए अभी e to the power x हो गया sin x का differentiation cos x हो गया फिर sin x constant e to the power x का e to the power x e to the power x common ले लो तो इस cos x plus sin x है समझ में? तो डाउन कर लो झाल कि समत signing झाल सकता है जाबे थास पर ही जाव भॉelf झाल हो गया करें अब यहाँ पर मालो ऐसा आजाए कि तीन वेरबल हो यू वी डबली तो किसी दो को हम constant रखेंगे randomly मालो के ऐसा हम rule हमने जो लिख रखा उस rule को apply न करके randomly apply कर ले वी डबली अब आप चाहते को नहीं हम वी डबली को constant रख दे या U V को ही constant रख दे तो third का differentiation कर दो एक बार में एक ही का differentiation करना है और मालों यहाँ पर आपने U का कर दिया तो जो remaining है उसको लिख दो तो V W हो गया इसमें V का कर दिया तो U W ऐसे लिख देंगे समझ में आगए rule इसको भी note कर लो झाल हो गया एरेस करें अब जैसे एक्जाम्पल है टूदी पर एक्स का भी जस पता है साइन एक्स का एक्स्पैंड करने का तरीका सिखा दिया अब इससे रेटर हम लोग प्राब्लिम करते हैं ऐसे ही हम डारेक्ट मल्टिप्लाई करके भी कर सकते हैं पहले वाले रूल से लेकिन यहाँ पर हम लोग प्रोड़क्ट रूल को यूस करेंगे तो पहला कोश्चन हमारा यहाँ पर है वाइस इकल टू थ्री मानस एक्स स्क्वार तो यह यू हो गया और सकेंड टर्म का डिफ्रेंसेशन करना है तो एक्स क्यूब मानस एक्स प्लस वन और फिर एक्स क्यूब मानस एक्स प्लस वन कांस्टेंट हो गया दूसरे का डिफ्रेंसेशन करना है three minus x square हो गया तो यहाん three minus x square हो गया x cube का डिफ्रेंसेशन three x square x का one, one का zero plus x cube minus x plus one और यहाँ पर 3 का डिफ्रेंसेशन चीरो X स्क्वार का 2X ठीक है यहाँ तक चिक करो देख लो एक बार अब यह आ गया इसको मल्टिप्लाई कर दो यह 9X स्क्वार हो गया मानस 3 हो गया मानस 9 X 4 हो जाएगा और यह प्लस X स्क्वार हो गया यहाँ पर यह आगए 2X 4 प्लस 2X स्क्वार हो गया मानस 2X हो गया तो यहाँ पर यह गल्दी कहीं है क्या चेक करो 3X का पावर यह 3 इंटू 3 9 X स्क्वार हो गया मानस 3 हो गया और यह मानस 3 हो गया मानस 3 हो गया X का पावर 4 ठीक तो यह बन गया मानस 5 X का पावर 4 और यह आपका 9X स्क्वार 10 और 2 12X स्क्वार हो गया मानस 2X रह गया और यह मानस 3 हो गया ठीक है ठीक है ठीक है ठीक्स कोश्चन पर आजाएं इसको भी वैसे ही प्रोड़क्ट टूल के हल्प से करना है तो DY by DX X स्क्वार प्लस 1 प्लस 1 प्लस रहाँ एक्स का इफ्रेंशिशन 1 5 का 0 1 बाइ एक्स का मतब X तो पार मानस 1 तो NX N मानस 1 मिन्स मानस 1 बाइ एक्स स्क्वार अब इसको expand कर दो तो यह x into 1 x square हो गया minus यह multiply करोगे तो 1 आ जाएगा plus यह 1 हो गया और यह minus 1 y x square यह answer लगता कि कहीं mistake हो गया क्या कुछ dgt दरूदर हो गया हो गया अच्छा product rule है sorry एक ही part किया हमारी mistake है कोई बात ही है हम कर दे रहें इसको remove तो पहला ही term का हमने किया था चली तो यहाँ पर यह इसको constant का इसका differentiation और second quantity constant cost का differentiation x square का 2x 1 का 0 अब इसको इससे multiply करो तो 2x square हो गया इसको इससे multiply करो 10x हो गया plus 2 into 1 अब यहाँ से यह 1 और 1 cancel यह आपका x square plus 2x square 3x square हो गया minus 1 by x square हो गया और यह 10x हो गया और plus 2 अंसर सही है next question x square plus 1 by x square into 5x to the power 6 plus 3 बिलकुल वासे ही करना है तो dy by dx x square plus 1 by x square constant हो गया इसका differentiation 5 constant x to the power 6 6x 5 हो जाएगा nx n minus 1 or 3 कर differentiation 0 plus 5 x to the power 6 plus 3 पाले वाले का differentiation 2x or 1 by x square x का पावर मनस 2a so nx n minus 1 so minus 2 by x cube तो यह मानस 2 by x cube हो गया सबको multiply करो देखो कितने आ रहे है इसको इससे multiply क्या यह 30 x का पावर 7 फिर इसको इससे multiply क्या 30 x का पावर क्यूब इसको इससे multiply क्या तो 10 x का पावर 7 minus इसको इससे multiply क्या तो यह 10 और यह x cube बचेगा ठीक और कोई quantity बचा और यह इसको इसको इससाथ multiply हुआ minus 6 by x cube तो यह 30 और यह 10 40 x to the power 7 30 में से 10 चला गया 20 x cube अच्छे एक टर्म और भी छुट गया यहाँ पर 6 in 3 into 2 6 x तो यह बज़ गया 6 x minus 6 by x cube चलो नोट करो अब आज एक कोसेंट रूल कोसेंट रूल में कहता है डिवीजन वाला रूल है कोई भी क्वांटिटी डिवीजन के फॉर में होगा जैसे x by sin 100 e to the power x by sin 100 तो यहाँ पर कहता है u by v के फॉर में है तो इसको हम लोग numerator लिख देते हैं इसको denominator लिख देते हैं तो इस कंडिशन में कहता है denominator का whole square करेंगे और यही quantity यहाँ constant होगा numerator का differentiation होगा मानस numerator constant होगा और denominator का differentiation होगा आप ऐसे भी याद कर सकते हो यह numerator लिख दिया यह denominator लिख दिया denominator का whole square हो गया यह denominator यहाँ constant हो जाएगा और differentiation numerator का होगा मानस numerator constant और differentiation denominator का होगा यह तरीका है इसी पर हम लोग इसको expand करेंगे जैसे एक example है बहुत common सा example पर इस tan x जिसको हम लोग sin x by cos x लिख सकते हैं tan x का differentiation से कि square x जानते हैं तो हम लोग इसको prove भी कर सकते हैं इसी rule से यहाँ पर हो गया यह cos square x हो गया cos x constant हो गया sin x का differentiation minus sin x constant हो गया cos x का differentiation यह हो गया cos x sin x का differentiation cos x minus sin x cos का minus sin x इवीजर में आगया cos square x यह cos square x plus sin square x divided by cos square x 1 by cos square x take square x के equal हो गया अब इसी पर बेस्ट आप इसको बना करके check करो cos x का minus cos x square x होता है प्रूफ करके देखो आता है कि नहीं तो cos x by sin x चेक करो झाल करो बिल्कुल इसी में थरट से हो जाएगा यहां साइन एक्स का होल स्क्वार साइन एक्स कांस्टेंट कॉस एक्स का डिफ्रेंशेशन कॉस एक्स का डिफ्रेंशेशन साइन एक्स का डिफ्रेंशेशन कॉस एक्स का मानस साइन एक्स और फिफ्स साइन एक्स का डिफ्रेंशेशन इवाइड बाइस साइन इसक्वार एक्स हो गया यह मानस साइन इसक्वार एक्स हो गया मानस साइन इसक्वार एक्स पाई साइन स्कॉर एक्स हो गया यह मानस वन बाई साइन स्कॉर एक्स मानस कॉस एक स्कॉर एक्स अगय समझ में तो कोशिंट रूल का कैसे ही प्रूफ करके एक बताया ठीक है अब एक कोशिंट लिख लो एक दो कोशिंट बना के लाओगे य इकल तो 2x प्लस 5 दिवाइड बाई 3x मानस 2 दूसरा कोशिंट अंसर लिख लिया था दूसरा कोशिंट ये है ठीक और थार्ड कोशिंट तीन कोशिंट बना के लाओगे तो कोशिंट रूल भी हमारा खतम हो जाएगा इसके बाद हम लोग चेन डूल में इंटर करेंगे और चेन डूल का सबसे ज़्यादा यूटलाइशन फिजिक्स में है ठीक है? यूल मुझे यूल जिए भी यूल मुझे यूल यूल